नमस्कार दोस्तों आपका बहुत बहुत श्वागत है आपके अपने चैनल सक्सेश प्लेस में इस बड़े हम बात करेंगे एक पहतरी सेर के बारे में जिसमें आप लॉंग टर्म का इंवेंस्टिंग कर सकते हैं इसके लेविस और टार्गेट सभी चीजों की बात करेंगे द हैं तो आपको एक बड़ा नुकसान दिखाएगा आपके सेर में जिसके करण आप उसको लंबे समय तक होल्ड करने कोसिस करेंगे या तो वह सेर और नीचे आ जाता है तो आपको एक बड़ा नुकसान भी हो सकता है तो दोस्तों इसलिए स्टॉप लॉस को रखना बहुत ही आरती इंडस्टीज वो भी काफी बहतरीन सेर है अलकाइन, एमिन्स, नवीन, फ्लोरीन, अतूल, लेम्टेर यह सारी बहतरीन सेर है जो चैमिकल सेक्टर है उसके बहतरीन स्टॉक में से यह सारे स्टॉक एक हैं अब बात करते हैं हम दोस्तों इसके मतलब लेवेज और टार मतलब 2017 के बाद और 2019 के लास्ट तक यह करेक्शन मोड में था उसके बाद देख सकते हैं कि यहां पर काफी तेजी मतलब देखने आपको मिल रही है 2019 के लास्ट मतलब नवंबर से ले करके अभी तक में तो दोस्तों समझ सकते हैं इस समय के दोरान काफी सारे स्टॉक में काफी अच्छी बात है तो वैसे में आपको इसमें इन्वेस्ट करना है तो स्टॉप लॉस के साथ ही इन्वेस्ट करनी चाहिए तो आपको जब भी इन्वेस्ट करना है इन सारे स्टॉप में स्टॉप लॉस के साथ इन्वेस्ट करनी है तो चलिए इसके हम लेवर्स और ट यहां पर देखसकते हैं यहां पर देख सकते हैं यह जो लोग बनाया था, यह भी पिछले लो को ब्रेक नहीं किया था, यह जो डोहजार 9 GUY की बाद कभी भी अपना काक्न मतलब, पिछले लोग क待って, बीषी िनल लगातार दारम और अंग्षाइन सकते है, 600 तक आया था और इसी रेंज में ये लगातार consolidate हुआ था और इस consolidation के बाद जो तेजी देखने मिली है तो यह stock अभी आपको 2241 रूपीज के price पर मिल रहा है तो यहाँ पर आप जो है daily chart के अनुसार तो यह जो चार्ट है weekly इसको आपको करना है daily chart और daily chart पर price का level है ये उपर का 2300 उसको जैसे break करता है 2300 को जैसे break करता है तो यहाँ से आपको उपर एक बहुत बड़ी तेजी देखने मिल सकती है तो जैसे 2300 को break करेगा उपर एक काफी बड़ी तेजी देखने मिलेगा और इसका जो support price है वो है 2000 का price तो 2000 का प्राइस जो वो support price है और उपर का जो ये 2300 है उसको जैसे break करेगा तो उपर एक बहुत बड़ी तेजी देखने आपको मिलेगा तो 2300 का level का wait किजिए उसको break करता है तो एक काफी बड़ी तेजी देखने मिलेगा और 2000 का price जो वो इसका एक support level है तो आपको यहाँ पर जैसे invest करें 2000 का जो price है वो आपका stop loss हो जाएगा और आगे का जो आपका target होगा यहाँ वो हो जाएगा 3000, 5000 यह हमारा target होगा उसके बादे हम लगाएंगे मंथली चार्ट मंथली चार्ट पर आप देख सकते हैं कि यह stocks जो है 15 years, 20 years के लिए रेखते हैं अगर हम technical chart पर तो हम मंथली चार्ट का प्रियू करते हैं मंथली चार्ट पर यहाँ पर आप दे लिजे यहाँ पर भी आपको यह 2013 से ही stock bullish दिखेगा यहाँ से देखते हैं मतब यहाँ से 2013 से काफी तेजी इसमें देखने मिला और जब यह 800 से ऊपर गया वहाँ से थोड़ा सा correction देखने मिला अलगवख 600 की price के range तक और इसी consolidation के बाद फिर से यह जो तेजी आप देखते हैं चल रहा है अभी तक जो pandemic था उस pandemic में इसमें गिरावट आया लेकिन उतना ज़्यादा गिरावट नहीं आया कि अपने previous low को break कर सकते हैं तो आप समझ सकते हैं कितना यह stock bullish है काफी ज़्यादा bullish है मंधली chart पर देखते हैं काफी bullish तो आपको अभी daily chart के अनुसार इसमें entry करना है जैसे आपको 6 मेहना साल भर हो जाता है तो आपको weekly chart follow करना है weekly chart पर follow करना है और जैसे आप 5 years, 10 years के लिए invest करना चाहते हैं तो 2-3 साल के बाद आपको मंधली chart पर देखना stock bullish है या bearish है तो इस तरह से हम long term investment करते है technical chart के अनुसार तो अभी daily chart पर आपका जो यह price है अगर invest करते हैं position बनाते हैं तो 2000 का price आपका stop loss हो जाए 2000 के नीचे और यहां से अगर यह breakout देता है तो जैसे breakout देगा एक बरात तेजी देखने मिलेगा तो आपको stop loss को उपर बराना है ताकि आपका profit जो है वो lock होता चला जाए तो दोस्तों यह हो गया इसका technical आप चलते हैं हम इसके fundamentals पर तो fundamentals पर सबसे पहले company का valuation को देखते है company का valuation जो यहां पर click करते है company का valuation है 11,000 crore market cap है 11,000 crore और यहां पर पी है 25 का dividend है 550% और यहां से industry का P28 है जिससे हमारा इस company का P काफी कम है उसके बाद earning per share है 87 रूपीज और इसका जो dividend yield है वो है 0.49% dividend yield देख सकते हैं 0.49% है तो dividend yield जो कहा जाए तो और company के तुला में कम है जो अच्छे dividend देने वाली कमपनी है लेकिन overall अच्छा dividend है काफी क्योंकि इस share में काफी momentum देखने मिला अभी तक उसके बाद corporate एकसद पर क्लिक करते हैं तो यहां पर आप dividend पर क्लिक किजिए तो यहां पर देख लिए 2020 में तीन बार dividend दे चुका है 2019 में कई बार dividend दे चुका है company bonus पर क्लिक करते हैं bonus यह stock कभी नहीं दिया है प्रमोटर्स का जो stake है इसमें 30% 30.52% है और 2.98% share pleased है और promoters का stake यहां लगवग constant है थोड़ा सा decrease हुआ है तो promoters का stake कम है इसलिए आपको इसमें थोड़ा सतर्क भी रहना है promoters का stake कम है तो क्यों कम है इसकी क्या बजहे है और 7-7 promoters का stake लगाता है अगर कम होता है तो आपको इस share में invest नहीं करने चाहिए तो इस बातों का भी आपको ध्यान रखना है तो यह काफी बहतरीन बाते हैं जो के आपको ध्यान रखा जाता है share holding pattern promoters का किस प्रकार change होता है अगर stake बढ़ता है तो company में हमें बुलिस साइन दिखाए देगा और अगर promoters के stake घरता है तो हम stock को BRS view से देखेंगे मतलब stock में गिरावट या कहें correction देखने मिल सकता है उसके बाद यहां पा equity share capital लगवग 10 crore के आसपास का है company के पास और जो reserve surplus है देखते है लगातार बढ़ा है और नीचे चलते है तो यहां माइन टो इंटेस जीरो है और लॉंग टर्म बोड़बिंग भी कमपनी का जीरो है नीचे चलते जाते है नन केरिंट लैबिलिटी माद 39 crore का है तो मतलब company debt free है company के उपर कोई debt नहीं है तो यह काफी positive sign है और जैसे जैसे नीचे चलते है tangible assert यहां पर सारी चीज़ें आप देख सकते हैं और नीचे चलते हैं तो company के पास case or case equivalent है 283 crore का case or case equivalent है तो काफी बहतरीन सब चीज़ें इस company के पास जो के आप देख सकते हैं तो काफी बहतरीन stocks है अगर आप इसमें long term के लिए invest करते हैं या positional trading करते हैं या swing trading करते हैं तो काफी बहतरीन stock है तो दोस्तों उम्मीद करते हैं यह वीडियो आपके लिए helpful रहा होगा वीडियो को like किजेगा अपने दोस्तों के साथ share किजेगा अब पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन को दावा लिजेगा फिर बिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जाहिन